नमस्कार, रियासी अपडेट्स में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अंचित शर्मा। रियासी जिले में एक और कोरोना पॉजिटिव का केस आया है। हालांकि ये जो केस सामने आया है ये अलग तरह का केस है, क्योंकि ये जो पेशेंट है कोरोना पॉजिटिव का जो नया सामने आया है, ये जम्मू से ही, जम्मू में ही इनका सैंपल हुआ था और वहीं पे ये कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। ऐसी प्राथमिक जानकारी इस समय हमें मिल रही है। यानी कि ये शख्स रियासी तक नहीं पहुंचा था और अब ये पता लगाया जा रहा है कि ये रियासी कहाँ का रहने वाला है, रियासी का रहने वाला भी है या जम्मू में पहले से शिफ्ट हो चुका है। तो ये तमाम बातें अ, अभी पता लगाई जा रही हैं। ये जानकारी जैसे ही पहुंचेगी आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो अब जो टोटल टैली है वो तेरह हो गई है। रियासी जिले की कोरोना पॉजिटिव की जो संख्या है वो तेरह हो चुकी है और जो एक्टिव केस की संख्या है वो दस हो चुकी है। तो आंकड़ा जो है जिला रियासी में ही ऐड किया गया है। जो बुलेटिन भी सरकार द्वारा हर रोज जारी किया जाता है कोरोना को लेकर, उसके मुताबिक अ, जो कोरोना पॉजिटिव की कुल संख्या है वो रियासी जिले में तेरह हो गई है और जो एक्टिव केसेस की संख्या है वो दस हो गई है। यानी कि कल तक जो संख्या नौ थी नए मामले सामने आने के बाद, अब वो दस हो गई है एक्टिव केसेस की, और जो बारह संख्या थी कुल कोरोना पॉजिटिव की वो अब तेरह हो गई है। एक नया मामला सामने आया है। ये शख्स रियासी तक नहीं पहुंचा था, ट्रैवलर बताया जा रहा है। जो भी ये नया केस सामने आया है ट्रैवलर है, बाहर से आया होगा, जम्मू में क्वारंटीन हुए होंगे, जिसके बाद सैंपल लिया होगा, जम-, जैसे ही जम्मू में एंटर किया होगा सैंपल लिया होगा कोरोना टेस्ट के लिए, उसके बाद पॉजिटिव पाए गए हैं। लेकिन जो आंकड़ा ये ऐड हुआ है वो डिस्ट्रिक्ट रियासी में हुआ है। ज-, जिस तरह बारह केस पहले आए थे उससे थोड़ा सा अलग ये मामला है, क्योंकि ये रियासी तक शख्स नहीं पहुंचा था, जम्मू में ही, अ, ट्रैवल करके वापस पहुंचे थे, जिसके बाद सैंपल लिया गया होगा और फिर जो रिपोर्ट है वो पॉजिटिव अब आई है। लेकिन जो बुलेटिन जारी किया जाता है सरकार की तरफ से, उसमें ये बताया गया है कि जिस डिस्ट्रिक्ट रियासी का एक और कोरोना पॉजिटिव जो मरीज है वो सामने आया है। क्योंकि जो आज की अगर डेट की बात करें तो उन्होंने एक का आंकड़ा वहां पे दिया है कोरोना पॉजिटिव का, जिसके बाद जो कुल कोरोना पॉजिटिव की संख्या है डिस्ट्रिक्ट रियासी में वो तेरह हो गई है और दस एक्टिव केस उस बुलेटिन के मुताबिक बताए जा रहे हैं। हमारी जानकारी में भी ये चीज़ आई थी, जिसके बाद हमने अधिकारियों से क्रॉस चेक इसे किया, जिसके बाद ये सामने आया कि ये जो शख्स कोरोना पॉजिटिव का नया सामने आया है ये ट्रैवलर था, जम्मू में पहुंचा था, जम्मू में ही कहीं पे रह रहा था, ऐसी जानकारी अभी सामने आई है। जम्मू में ही रहता था इन दिनों। तो टेस्ट सैंपल लिया गया था, जिसके बाद कोरोना पॉजिटिव पाया गया और जिला रियासी में जिसके बाद एक और जो मामला है वो बढ़ गया है, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट रियासी का अभी तक बताया जा रहा है कि ये शख्स डिस्ट्रिक्ट रियासी का बेसिकली रहने वाला है। हालांकि अभी इस बारे में पता किया जा रहा है कि डिस्ट्रिक्ट रियासी में ये कहाँ पे रहता था, रियासी का परमानेंट यहीं पे रहता था या फिर जम्मू में शिफ्ट हो गया था। फिलहाल ये जम्मू में रह रहा था और इसकी एक ट्रैवल हिस्ट्री थी, जिसके बाद ये जम्मू पहुंचा था और जम्मू पहुंचने के बाद सैंपल इसका कोरोना टेस्ट के लिए लिया गया था, जिसमें ये पॉजिटिव पाया गया है। तो एक और नया मामला, लेकिन ये मामला थोड़ा अलग, तो उसकी डिटेल भी जब आएगी हम आपको बताएंगे कि ये रियासी में शख्स कहाँ रहता था और रियासी से शिफ्ट हो चुका था जम्मू में या फिर रियासी में ही ये परमानेंट रहता था, जम्मू टेम्पररी ये रह रहा था। जो भी जानकारी सामने आएगी वो आप तक लेकर आएंगे। तो आपको एक बार फिर बता दें कि घबराने की इसमें कोई भी बात नहीं है। एक मामला तो नया सामने आया है, लेकिन रियासी तक ये शख्स नहीं पहुंचा था, ना कोई कांटेक्ट इसके रियासी में ऐसे सामने आए हैं अभी तक कि ये किसी के कांटेक्ट में था। बाहर से ट्रैवल करके वापस जम्मू लौटा था, जिसके बाद सैंपलिंग हुई, जिसके बाद आज ये पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद पॉजिटिव पाया गया। और रियासी ज़िले में जो एक और मामला कोरोना का, वो जो आंकड़ा है वो बढ़ चुका है। टोटल जो मामले हैं वो 13 हो चुके हैं और जो एक्टिव मामलों की संख्या है वो 10 है। 10 एक्टिव हैं, 13 टोटल हैं, 3 डिस्चार्ज होकर घर पे, स्वस्थ होकर घर पे पहुंच चुके हैं। और आपको बता दें कि जिला रियासी का होने के नाते इन्हें डिस्ट्रिक्ट रियासी में ही ऐड किया गया है, लेकिन ये रियासी तक नहीं पहुंचे थे। जम्मू में ही ऐसा प्राथमिक जानकारी आ रही है कि जम्मू में ही सैंपलिंग हुई थी, ट्रैवल करके जैसे ही जम्मू में वापस पहुंचे वहीं पे सैंपलिंग हुई थी, वहीं पे जब रिपोर्ट आई तो रियासी में एक और मामला कोरोना पॉजिटिव का ऐड कर दिया गया। तो ये प्राथमिक जानकारी जो हमारे समक्ष आ रही थी, और अधिक जो जानकारी होगी वो भी आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। फिलहाल एक बार फिर आपको बता दें कि जो टोटल आंकड़ा है कोरोना पॉजिटिव, पॉजिटिव का डिस्ट्रिक्ट रियासी में वो 13 हो चुका है, उसकी संख्या 13 है। एक्टिव जो मामले हैं वो 10 हैं और आज एक नया केस सामने आया है, जिसके बाद ही 13 की संख्या हुई है और एक्टिव मामलों की संख्या जो पहले 9 थी वो अब 10 पहुंच चुकी है। ये मामला और मामलों से अलग है क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट रियासी में जो जानकारी प्राथमिक मिल रही है, डिस्ट्रिक्ट रियासी में क्वारंटीन नहीं थे, ये जम्मू में थे, जम्मू में ही कहीं पर ये रहते हैं और वहीं पे क्वारंटीन थे। जिसके बाद बाहर की इनकी एक हिस्ट्री बताई जा रही है, ट्रैवल हिस्ट्री। बाहर से आने के बाद, जम्मू में आने के बाद इनका सैंपल लिया गया था, जिसके बाद जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव आई है। COVID-19 और रियासी जिले की तमाम खबरों के लिए बने रहें रियासी अपडेट्स के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए अनुमति, धन्यवाद।